चेस्ट कैविटी को फिल करने वाला तथा लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को बनाने वाले ऑर्गन को लंग्स कहते हैं। ये हमारी बॉडी का मेन पार्ट है और इसका मेन काम जो है capillaries को oxygen provide करना होता है। The cone shaped lungs are sponge like organs that fill the chest cavity and make up most of the lower respiratory tract. देखिए, हमारा लंग्स जो है एक ऐसा ऑर्गन है जो कोन की शेप का होता है और स्पंज की तरह होता है और चेस्ट कैविटी के अंदर पाया जाता है। देखिए, चेस्ट कैविटी जो है वो बोन के फ्रेमवर्क से बनी होती है and make up most of the lower respiratory tract, और हमारा जो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक है वो भी लंग्स के द्वारा ही बनाया जाता है। Their most important job is providing oxygen to capillaries so that can oxygenate blood. और लंग्स का जो सबसे मेन काम है, जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है, वह है capillaries को oxygen provide करना, जिससे कि capillaries जो है ब्लड को ऑक्सीजनेट कर सकती है। capillaries जो है होती है वो फाइन ब्लड वेसल्स को लेने, फाइन ब्लड वेसल को ले जाने वाली वेसल्स होती है और ये बहुत ही फाइन होती है। देखिए, हमारे जो लंग्स होते हैं वो लोब लोबिस के अंदर बना होता है। देखिए, इस पे दो लोबिस होते हैं, वो एक आपके राइट की तरफ होंगे और दूसरा आपका लंग्स की तरफ होता है। जो आपका राइट लंग्स होता है उसमें अंदर जो तीन लोबिस बनी होती है, लेकिन लेफ्ट वाले के अंदर जो है दो लोबिस बनी होती है। इसलिए जो वहाँ पर जो है आपका जो हमारा हार्ट होता है वो वहाँ पर पाया जाता है। Each lung is divided into lobes. देखिए, हर एक लंग जो लोबिस के अंदर डिवाइडेड होगा। The right lungs has three but the left lung has only two. जो राइट लंग्स है उसके अंदर तीन लोबिस होगी, जो हमारा लेफ्ट लंग है उसके अंदर दो ही लोबिस होती है। Thus allow room to accommodate the heart, और यही कारण है कि वहाँ पर जो है हार्ट के लिए जगह बनी होती है। Together the lungs tissue surface is almost forty time greater than the body's outer surface, making the lungs one of the largest organs in the body. देखिए, हमारा जो लंग्स होते हैं, जो राइट लोबिस और लेफ्ट लोबिस दोनों को मिलाकर मिलाया जाए तो जो हमारे बॉडी का जो आउटर सरफेस होता है उसका ये फोर्टी टाइम ग्रेटर होता है, इसलिए इसको जो है हमारे बॉडी का एक लार्जेस्ट ऑर्गन कहा जाता है। तो ये हमारे बॉडी में जो लार्जेस्ट ऑर्गन उनमें से एक होता है। देखिए, each lung houses a bronchial tree. हर एक जो हमारा लंग्स होता है उसके अंदर जो ब्रोंकल ट्री पाई जाती है। ब्रोंकल ट्री क्या होती है? Which gets its name from the intricate network of air passes that supply the lungs with air. और इसका नाम जो है वो ब्रोंकल ट्री इसलिए पड़ा है क्योंकि इसका जो आपका इंट्रिकेट नेटवर्क है, जो कि एक जो आपने देखा होगा जो ट्री होता है उसके रूट की तरह होता है, इसीलिए जो इसका नाम जो है ब्रोंकियल ट्री पड़ा है। और ये जो ब्रोंकियल ट्री है इसके द्वारा जो है हमारे लंग्स को जो है एयर पासेस होती है। The air filled sac in the lungs are called alveoli resemble grape cluster. और जो एयर जो हमारे लंग्स ब्रोंकियल ट्री के द्वारा जो लंग्स के अंदर पासेस होती है और वहाँ पर जहाँ जहाँ पर ये सेक के अंदर पाए जाते हैं उसको हम एल्वियोलाई कहते हैं। और ये एल्वियोलाई जो है ग्रेप क्लस्टर की तरह होते हैं, अंगूर के गुच्छों की तरह जो देखने में होते हैं। White blood cell known as macrophages located inside each alveolus ingest and destroy airborne irritant that enter the lungs. देखिए जो आपके अंदर एल्वोलाइज है तो वहाँ पर जो है वाइट ब्लड सेल होते हैं जो कि मैक्रोफेसिस का काम करता है। देखिए मैक्रोफेसिस वो होते हैं जो कि बाहर से आए हुए माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डिस्ट्रॉय करते हैं और ये हर एल्वोलाइज के अंदर पाए जाते हैं। ये वहाँ पर जो है वाइट ब्लड सेल क्या करते हैं, जो एयर के साथ आपके इरिटेंट आए होते हैं या तो उनको इंजेस्ट कर देंगे या फिर उनको जो है डिस्ट्रॉय कर देंगे। After you exhale, the lungs stay partly inflated because of fluid called surfactant that is produced by a special cell and secreted within the alveoli. आपने देखा होगा कि जब हम एक्सहेल करते हैं तो हमारे लंग्स जो है फूले हुए रहते हैं। इसका मेन कारण जो होता है वहाँ पर स्पेशल सेल के द्वारा सीक्रेट किया गया सुफ्रिकेंट होता है जो कि एल्वोलाई के अंदर पाया जाता है। Surfactant contain fatty protein and help in prevent to lungs infections. ये सर्फेक्टेंट होता है इसके अंदर फैटी प्रोटीन पाया जाता है और ये हमारे जो लंग्स होते हैं उनको इन्फेक्शन से भी बचाता है। देखिए क्या होता है कि कुछ जो हमारा रेस्पिरेटरी होता है डिस उसके अंदर अगर डिसऑर्डर हो जाए तो हमारे अंदर जो है अलग रेस्प मतलब डिफरेंट तरह के जो है रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर हो जाता है इन्फे इन्फेक्शन के कारण। देखिए कौन कौन सा होता है। सबसे पहले एक्यूट ब्रोंकाइटिस। देखिए एक्यूट ब्रोंकाइटिस में क्या होता है, this develop suddenly and can occur as a complication on a upper respiratory tract infection such as a common cold usually caused by a virus. देखिए ये एक्यूट ब्रोंकाइटिस होता है ये अचानक से और हमारा जो अपर जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक होता है उसमें इन्फेक्शन के कारण हो जाता है, जिसके कारण जो मैं जैसे कॉमन कोल्ड हो गया ये सब चीज़ें हो जाती है और मैक्सिमम ये जो है नॉर्मल तौर पे वायरस के द्वारा ही इन्फेक्टेड होता है। दूसरा आपका जो रेस्पिरेटरी ट्रैक का डिसऑर्डर है वो है pneumonia. Pneumonia causes the smallest part of the lungs to become inflated. Pneumonia can be fatal और fatal for elderly people, children and other with lower और वीकेंड इम्यून सिस्टम। देखिए जो pneumonia होता है ये हमारे हमारे लंग्स के जो जो हमारा लंग्स होता है।
उसके पार्ट्स के अंदर जो आपका ब्रोंक्योल्स होता है या फिर एल्वोलर टिश्यूज़ होता है वो जो है फूल जा, फूल जाते हैं, जिसके कारण जो, जो है ये चीज़ pneumonia हमें हो जाता है। और pneumonia जो मैक्सिमम जो आपके बुजुर्ग लोग होते हैं या आप कह सकते हैं कि एल्डर पीपल होते हैं या फिर बच्चे होते हैं, उनके ऊपर ज़्यादा ये अटैक करता है, जिनका कि स्पेशली वो लोग जिनका आपका आपका जो इम्यून सिस्टम होता है वो वीक होता है, तो उनको ऊपर ये ज़्यादा अटैक करता है। And third one is asthma. Asthma attack are caused by constricted airways. Allergic asthma a type of cause by Algerian um, Algerians uh, often develops in childhood. The number of causes of child uh, childhood asthma continue to continues to rise. देखिए asthma जो आपका asthma होता है ये इसका अटैक जो है आपका आ, आप कह सकते हो कि जो asthma होता है वो हमारे जो अंदर जो एयरवेज हो एयरवेज होता है जिसको आप ब्रोंकियल ट्री कहते हैं, जिसके अंदर एयर आती है, वो जब आपका कंस्ट्रिक्टेड हो जाता है, कंस्ट्रिक्टेड मतलब या वो फैटी हो जाता है, उसमें से एयर का जो है नैरो हो जाती है, बिल्कुल नैरो, उसमें से बहुत कम आपकी जो है एयर जो आपके लंग्स तक पहुंचती है, तो उसके कारण asthma होता है। और ये एक एलर्जिक टाइप भी होता है कि जो कि आपका जब चाइल्डहुड, जब आप बचपन में होते हैं तो बहुत सारी आपके अंदर ऐसी एल्जीरियंस डेवलप डेवलपमेंट हो जाते हैं नेचुरली, जैसे कि किसी को किसी तरह से एलर्जी हो जाना, तो ये चाइल्डहुड में ही ये इस तरह की जो एलर्जी है डेवलप हो जाती है और बच्चों के अंदर ये बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है। Thank you.